हेलो फ्रेंड्स, मैं सिद्धांत आपका स्वागत करता हूं paper hacker channel में। आज हम पढ़ने वाले हैं विलियम शेक्सपियर का जो, जो स्टैंजा है उसके बारे में। इसका नाम है let me not to the marriage of true minds. चलिए लाइनें पढ़ते हैं। Let me not to the marriage of true minds admit impediments, love is not love which alters when it alteration finds और bends with the remover to remove. इस स्टेंजा में हमें बताया गया है डिफरेंस स्पिरिचुअल लव और फिजिकल लव के बारे में। पोइट बता रहा है कि जो स्पिरिचुअल लव है वो समय के अंत तक रहता है, शाश्वत है, एक्सटेंट है, जबकि फिजिकल लव जो है वो ख़त्म हो जाता है। जब आप जब हम लोग बूढ़े हो जाते हैं तब उसके साथ ही वो लव जो है वो ख़त्म हो जाता है। इसमें हमें और ये भी बताया गया है कि लव जो लोग लव करते हैं उनके रास्ते में क्या-क्या रुकावटें आती हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं। रेफरेंस, रेफरेंस इसका सब चैप्टर्स में, सब स्टेंजा में केवल पोएट और स्टेंजा का जो भी दे रखा होगा वही चेंज होगा, बाकी हमारी लाइनें वही रहेंगी। This stanza has been taken from Shakespeare's famous sonnet. Sonnet होता है गाथा। Let me not to the marriage of true minds, which is sonnet number one six six, one one six. ये जो सोनेट है उसका नंबर जो शेक्सपियर ने लिखा है उसका नंबर जो है वो है one one six in the sequence of Shakespeare's sonnets. In these lines, इन लाइनों में the poet presents, poet present करता है, बताता है a very positive account of true love. एक कारण बताता है, बहुत ही पॉजिटिव सकारात्मक कारण बताता है सच्चे प्यार का। Which is the most strong and potent force in human life, जो हमारी लाइफ यानी कि ह्यूमन लाइफ में सबसे महत्वपूर्ण और सबसे ताकतवर बल है। Love here means spiritual not physical love. Love यानी कि प्रेम, प्रेम का अर्थ यहाँ पे स्पिरिचुअल यानी कि आध्यात्मिक है, ना कि फिजिकल शारीरिक। It is love that mightier than the mighty than all the mighty forces of the world. यह जो प्रेम है यह सभी शक्तिशाली शक्तियों से भी ज़्यादा शक्तिशाली है इस दुनिया की। It is a sentiment, यह एक इमोशन है, सेंटीमेंट है। That couples two souls, couples मतलब जोड़ता है, टू सोल्स दो आत्माओं को जोड़ता है। चलिए एक्सप्लेनेशन पढ़ते हैं।
इन दीज लाइंस, इन लाइनों में the poet says that, poet कहता है that the union of true lovers should always be promoted. जो प्रेमियों का जोड़ा है उसको हमेशा ही प्रोत्साहन मिलना चाहिए। Nobody should put obstacles, obstacles का मतलब होता है बाधा, इन द पैथ रास्ते में, ऑफ ट्रू लवर्स सच्चे प्रेमियों के रास्ते में कभी भी किसी को भी बाधा नहीं बननी चाहिए, नहीं बनना चाहिए। If true lovers are there they should be given every sort of encouragement so that they may face all the toils and troubles of life. अगर वो सच्चे प्रेमी हैं तो they should be given every sort of encouragement, उनको हर तरह की साहस, हर तरह का प्रोत्साहन देना चाहिए, दैट जिससे कि they may face all the toils and troubles of life, जिससे वे अपने जीवन की सारी परेशानियां और संकटों का सामना कर सकें। With cheerful and courageous heart, खुशी से और साहसी हृदय से। The poet wants to make it clear, poet जो है वो एक क्लियर कर देना चाहता है what he means by true love, कि उसका तात्पर्य क्या है सच्चे प्रेम से। According to the poet, poet के अनुसार true love means real spiritual love. True love सच्चे प्रेम का मतलब है रियल स्पिरिचुअल, वास्तविक आध्यात्मिक प्रेम। He does not put physical love in the category of love, वह प्रेम की कैटेगरी में फिजिकल लव, शारीरिक प्रेम को नहीं रखता है। बिकॉज क्योंकि physical love is not all, is not at all love, वो फिजिकल लव को लव नहीं मानता है, शारीरिक प्रेम को प्रेम नहीं मानता है। बट लेकिन लस्ट वासना मानता है, that is bound to come to an end, जो एक समय के बाद समाप्त हो जाती है। When the charm of the body and its magnetism for the lover ends, जो बॉडी का चार्म होता है, जो आकर्षण होता है और उसका बॉडी का चुंबकीय प्रभाव होता है, जब वो समाप्त हो जाता है। दिस इज द रीजन, यही कारण है, Why physical love changes with the changes of time, जिसके कारण, यही कारण है जिसकी वजह से फिजिकल लव जो है वो समय के साथ बदल जाता है। Physical love begins, physical love शुरू होता है, वास्तविक प्रेम शुरू होता है, to deviate from the course of the love when changes begin to appear on the faces of the lovers. Physical love begins, physical वास्तविक प्रेम जो शुरू होता है, टू डिविएट विचलित करता है, from the course of love प्रेम के राह से, when changes begin to appear faces of the lovers, जो प्रेमियों के चेहरे पर उत्पन्न होने लगता है। कोई बदलने वाला है, कोई प्रेमी बदलने वाला है, तो इससे दूसरे प्रेमी को पता चल जाता है कि वो बदलने वाला है, क्योंकि उसका लव जो है वो फिजिकल होता है। It last only as long as rosy lips, यह तभी तक रहता है जब तक गुलाबी होंठ रहते हैं, एंड चीक्स और गाल रहते हैं, आर देयर. अगेन दोबारा, true love will never change, सच्चा प्रेम कभी बदलता नहीं है। In spite of all efforts made by the jealous people, चाहे जलने वाले व्यक्ति या जो रोकते हैं प्रेम करने से वो व्यक्ति चाहे कितना भी जोर लगा लें, ऑफ द वर्ल्ड दुनिया के, without caring a fig for the prejudice of the without caring a fig for the prejudice of the people, true lovers will go on the marching on the path of love with bold hearts and smiling faces and thus without caring a fig for the prejudice of the people, बिना किसी, बिना कोई भी लोगों की, जो लोग भी कुछ भी कहते हैं उनकी परवाह किए हुए, ट्रू लवर सच्चे प्रेमी will go on marching on, on the path of love, वे प्रेम के पथ पर चलते रहते हैं, विद बोल्ड हार्ट्स खुले दिल के साथ बिना डरे हुए, एंड स्माइलिंग फेसेस और हंसते हुए चेहरे से, एंड दस तब, will be in a position to face all the ravages of time and tide, और फिर एक समय ऐसा आता है वे सारी जो भी दुविधाएं होती हैं, जो भी परेशानियां होती हैं, उनका सामना बड़ी ही, बड़े ही साहस से करते हैं। Time and tide, time and tide का मतलब है समय और धाराओं की तरह।
They will present a challenge, वे एक चुनौती खड़ी करते हैं to all the evil efforts, जो उनके खिलाफ बुरे कर्म किए जा रहे हैं, जो उनके खिलाफ बुरे लोग सोचते हैं। Made by the removers to remove their love, जो प्रेम को अलग करने वाले लोग होते हैं वो लोग उनके बारे में जो बुरा करने को सोचते हैं, उनसे लड़ने को, उन, उनकी जो, जो भी समस्याएँ होती हैं, कठिनाइयों को सामना करने के लिए सज्ज रहते हैं। बट लेकिन the important point is that, महत्वपूर्ण बिंदु यह है कि it should be a true union of hearts, not a true motivated by charms of the body. महत्वपूर्ण बिंदु यह है कि यह प्रेम जो है वो सच्चा होना चाहिए, यूनियन ऑफ हार्ट्स, दिलों का मेल होना चाहिए, not a union motivated by the charms of body, किसी भी बॉडी का आकर्षण नहीं होना चाहिए। अब हमें स्टेंजा के लास्ट में कुछ कमेंट्स जो हैं वो लिखने होंगे कि ये होता है कंक्लूजन, जिसको बोलते हैं निष्कर्ष, कि हमने क्या-क्या पढ़ा है, किसमें पढ़ा है, जो हमने ऊपर स्टेंजा है उसमें हमें क्या-क्या पढ़ा है, उसमें हमें दो तीन पॉइंट्स, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लिखने होते हैं। तो चलिए पहला पॉइंट्स लेके आते हैं। Here the poet expresses his philosophy. Philosophy होता है दर्शन या उसके विचार। यहाँ पर पोएट जो है वो बता रहा है अपने दर्शन, अपने विचार ऑफ लव, प्यार के, as it has been expressed in this comedies, जो इस स्टेंजा में ऊपर बताए हुए हैं, जो इस हास्य विनोद में ऊपर बताए हुए हैं, बताए गए हैं। The poets has eulogized true spiritual love even to the extent of challenging time. The poet has eulogized, जो पोएट है वो प्रशंसा करता है किसकी? ट्रू स्पिरिचुअल लव, सच्चे वास्तविक प्रेम की, आध्यात्मिक प्रेम की। Even to the extent, extent होता है व्याख्या, विस्तार। Challenging time which cuts everything with his bending sickle, जो समय के साथ हर चीज बदल देता है। स्पिरिचुअल लव जो है उसकी व्याख्या करता है, क्योंकि फिजिकल लव जो है वो समय के साथ हर चीज बदल देता है।
तीसरा पॉइंट है the subject of the poem is eternity और इमोरलिटी ऑफ ट्रू लव। जो सब्जेक्ट है इस पोएम का वो अनंत और शाश्वत प्रेम है जो समय के अंत तक रहता है, कभी समाप्त नहीं होता। द लाइंस रिवील्स, रिवील्स मतलब बताती हैं poet's command of language, a deep philosophy has been expressed in simple words. ये लाइंस बताती हैं पकड़, कमांड्स मीन्स पकड़, ऑफ लैंग्वेज, इस लैंग्वेज पर यानी इस स्टैंजा पर पकड़ किसकी, पोएट की। आ डीप फिलोसफी, एक गहरा दर्शन, एक बहुत ही महत्वपूर्ण दर्शन, हैज बीन एक्सप्रेस्ड बताया गया है, विचार बताए गए हैं इन सिंपल वर्ड, साधारण शब्दों में। थैंक यू, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में।